एक तरफ मुख्य मंतरी मनोहलाल खटर मिसन सत्तर के दिशा में आगे बढ़ते हुई लोक्स भाचुनाओं में हर्याना की सभी दस सीटे भासपा की जोली में आने से गदगद होते हुए अब इस जीत में परदेश से लेकर बुथ और पन्ना पर मुख से तर तक एहम भूमी क अब बहाब चुके पार्टी कार्यकरताओं का समान करने के लिए अभी नंदन समारो का लगातार आयोजनकर पर्देश में भाजबा के परती महूल बनाने का काम करने जा रही है मगर ठीक दूसरी तरफ हर्याना की राजनिते में ऐसी उतल फुतल होने जा रही है साइध जि अपने सबसे विश्वास पात्र को परदेशा दक्स बनाने की होड में लगे हैं यहीं चर्चित चहरा कौन हैं यह बताने के लिए आपको याद करना होगा जीन दूप चुनाओ जी हाँ जीन दूप चुनाओ के दुरान हरियाना कॉंग्रेस के दिगज नेता जिसे कांटा न नेताओं के दमखम का आंगलन करने के बाद परदेशा दक्स को लेकर कोई फैसला करेंगे बल्किस के बाद रंदीब सुर्जवाला के लिए भी रास्ता साफ करने का प्रयास कर रही हैं ऐसे में लोक्स भाचुनाओं में मिली सिकस्त के बाद राहुल गांदे ने पूरी त रंदीब सुर्जवाला के नाम पर मुहर लगा सकता है हो सकता है चार जोन को दिल्ले में होने वाली बैठक में इस नाम पर मुहर लग जाए हाना के दिपेंदर हुड़ा कुल्दीब इस नोई कुमारी सेलजा भी इस दोड में सामिल है अगर अभी अन्तिम लेने राहुल रंदी को ही लेना है बीरो रिपोर्ट हिसार टुडे बदलते रहे समय के साथ हिसार टुडे चैनल को सब्स्प्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें और पाए हिसार के ताज़तरीन खबरें